उदाहरण पाँच, चार सौ छप्पन गुणा आठ सौ चौदह हल कर उत्तर की जाँच बीजांक से कीजिए। यहां गुणा की जाँच बीजांक से करने के लिए हमें जिस प्रक्रिया का उपयोग करना होगा उसमें पहली संख्या का बीजांक गुणा दूसरी संख्या का बीजांक प्राप्त गुणनफल का बीजांक बराबर संख्याओं के गुणनफल का बीजांक। अगर ये समीकरण हमें मिलता है तो हम कह सकते हैं कि जो गुणनफल होगा वो सही होगा। आइए इसे करके देखते हैं। चार सौ छप्पन गुणा आठ सौ चौदह, इसे जब हम गुणा करते हैं एक जिस तरीके से हमें गुणा बताया गया है, इकाई के साथ, फिर दहाई के साथ और फिर सैकड़े के साथ, गुणा करने के पश्चात जो संख्या मिलेगी वो हमें मिलती है तीन लाख इकहत्तर हजार एक सौ चौरासी। यहां आप देखते हैं कि पहली संख्या का बीजांक छह है, दूसरी संख्या का बीजांक चार है। इन दोनों के गुणनफल का बीजांक छह होगा। इसी प्रकार जब हम दी गई संख्याओं के गुणनफल के बीजांक की बात करते हैं तो यहां हम पाते हैं कि ये यहाँ पर आप देखिए सात और ये दो मिलकर के नौ हो गया तो इसको हम छोड़ सकते हैं। तो इसका जो बीजांक होगा तीन धन आठ धन चार बराबर पंद्रह तो इसका बीजांक एक धन पांच बराबर छह। आप देख सकते हैं कि ये जो गुणनफल का बीजांक है वो संख्याओं के बीजांकों के गुणनफल के बराबर है, अतः हमारा ये उत्तर सही है। यही हमारे उदाहरण पांच का हल है।